जो है वो आज है, जो करना है वो आज है। एंड that doesn't mean कि आपको उनको गिफ्ट ही देना है, आप उनको रियलाइज़ करवा सकते हैं हर दिन that you love them so much. ਹਾਂਜੀ, ਕਿੱਦਾਂ ਫਿਰ ਸਾਰੇ ਵਧੀਆ? ਪਰਮਾਤਮਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ 'ਚ ਰੱਖੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। So welcome back to my channel Balle Balle, और मैं हूं आपका वन एंड ओनली दोस्त एंड होस्ट नवनीत सिंह। आप सभी को फिर से एक बार नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम, hello. This time I am back with reaction video, एक नया गाना amritmaan साहब का, जो बहुत ही प्यारे उम्दा सिंगर हैं और पहले वो गाने लिखा करते थे। और जैसा कि पंजाबी म्यूज़िक इंडस्ट्री में एक कॉमन ट्रेंड बन गया कि जो पहले गाने लिखते थे अब वो फ्रंट कैमरा भी आने लगे हैं। और आए भी क्यों ना, क्योंकि अगर वो खुद मॉडल जैसे हैं, खुद अपने गाने गा रहे हैं, लिख रहे हैं, तो उनको पूरा हक है। क्योंकि पहले, बहुत पहले ये ट्रेंड हुआ करता था कि सिंगर्स जो हैं वो बैक स्टेज होते थे, इसलिए उनकी पॉपुलैरिटी उतनी नहीं होती थी अनटिल अनलेस कोई सोनू निगम जैसा हो, अदरवाइज़ मॉडल्स लिए जाते थे। बट अब सिंगर्स ने वो ट्रेंड, खासतौर से पंजाबी सिंगर्स ने ये ट्रेंड तोड़ा है, जिसको वर्ल्ड वाइड अब जो है बॉलीवुड में भी सिंगर्स फ्रंट कैमरा आने लगे हैं। सो बैक टू amritmaan, थोड़े दिन पहले वो लेके आए थे बहुत ही प्यारा गाना माँ के ऊपर, और बहुत ही खूबसूरत गाना था वो। लेकिन इस बार मैं amritmaan को और ज़्यादा अप्रिशिएट करूँगा because 99% जो सिंगर्स हैं उन्होंने माँ के ऊपर गाने बनाए हैं, बनाए भी चाहिए क्योंकि माँ से बढ़कर कोई भी नहीं है। लेकिन हमारी ज़िंदगी के ये कहें या सिक्के के दो पहलू होते हैं, जहाँ पे मॉम है वहाँ पे डैड भी होते हैं, जो अपने बच्चों के लिए एक प्रोटेक्शन दीवार बन के खड़े रहते हैं। तो और ये बदकिस्मती से पापा या बाप या bapu के बारे में बहुत कम चीज़ें बोली गई हैं, जबकि वो अपने इमोशंस जो हैं उनके दिल में रह जाते हैं। तो मुझे लगता है कि ये सभी डैड जितने भी दुनिया भर के या भारत के जितने भी पापा हैं उनके लिए एक प्राउड मोमेंट है। और amritmaan साहब को इसका क्रेडिट जाता है कि उन्होंने इतना खूबसूरत गाना जो है bapu बनाया, specially which is dedicated to dad. उनके पापा के सेक्रीफाइस जो एक पिता अपने बेटे को अपने पैरों पे खड़ा होने के लिए करता है, वो सारे सेक्रीफाइस के बारे में उन्होंने गाने को लिखा और इस गाने में दर्शाया है। सो सुनते हैं ये गाना कि कितना खूबसूरत है, ये गाना कितना इमोशनल है। बट बिफोर that, अगर आपने मेरे चैनल को किया नहीं सब्सक्राइब तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ ऑनेस्ट रिव्यू, फीडबैक, रिएक्शन मिलेगा। That's it. सो सुनते हैं गाना bapu amritmaan साहब का।
ਭਾਜੀ, ਮੈਂ ਚੈੱਕ ਸਾਈਨ ਕਰਤੇ ਆ। ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਕੰਪਨੀ ਆਪਣੀ।
ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਵੀਰੇ ਫੇਰ ਸੋਚ ਲਓ, ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇੰਨੀ ਮਹਿੰਗੀ ਕੰਪਨੀ ਲੈਣ ਦੀ ਲੋੜ ਆ?
ਕੁਛ ਫੈਸਲੇ ਦਿਮਾਗ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਲਏ ਜਾਂਦੇ, ਦਿਲ ਤੋਂ ਲਏ ਜਾਂਦੇ।
ਓਕੇ ਵੀਰੇ, ਡਨ।
ਸੁਰਗ ਦਾ ਝੂਟਾ ਲੈ ਕੇ ਵਾਪਸ ਆਉਣਾ ਮੈਂ, ਸੁਰਗ ਦਾ ਝੂਟਾ ਲੈ ਕੇ ਵਾਪਸ ਆਉਣਾ ਮੈਂ। ਤੇਰੀ ਪੱਗ ਦੀ ਪੂਣੀ bapu ਜਦੋਂ ਕਰਾਉਣਾ ਮੈਂ, ਤੇਰੀ ਪੱਗ ਦੀ ਪੂਣੀ bapu ਜਦੋਂ ਕਰਾਉਣਾ ਮੈਂ। ਤੇਰੇ ਹੁੰਦੇ ਟੇਡਾ ਟੇਡਾ ਜੱਟ ਨੂੰ ਕੌਣ ਚਾਕੂ, ਮੇਰੀ ਉਮਰ ਤੈਨੂੰ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਜਿਉਂਦਾ ਰਹਿ bapu. ਮੇਰੀ ਉਮਰ ਤੈਨੂੰ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਜਿਉਂਦਾ ਰਹਿ bapu. ਜੰਨਤ ਤੇਰੇ ਪੈਰ ਦੀ ਮਿੱਟੀ ਹੋ ਗਈ ਐ, ਜੰਨਤ ਤੇਰੇ ਪੈਰ ਦੀ ਮਿੱਟੀ ਹੋ ਗਈ ਐ। ਮੇਰੇ ਫਿਕਰਾਂ ਵਿੱਚ ਤੇਰੀ ਦਾੜ੍ਹੀ ਚਿੱਟੀ ਹੋ ਗਈ ਐ। ਤੇਰਾ ਪੁੱਤ ਤੇਰੇ ਅਹਿਸਾਨ ਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇ ਕਿੰਜ ਮਾਪੂ, ਮੇਰੀ ਉਮਰ ਤੈਨੂੰ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਜਿਉਂਦਾ ਰਹਿ bapu. ਮੇਰੀ ਉਮਰ ਤੈਨੂੰ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਜਿਉਂਦਾ ਰਹਿ bapu. ਤੇਰੇ ਮੁੜਕੇ ਵਿੱਚੋਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦਾ ਦਰ ਸੇਕਿਆ ਮੈਂ, ਤੇਰੇ ਮੁੜਕੇ ਵਿੱਚੋਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦਾ ਦਰ ਸੇਕਿਆ ਮੈਂ। ਤੈਥੋਂ ਚੋਰੀ ਤੇਰਾ ਕੁੜਤਾ ਪਾ ਕੇ ਵੇਖਿਆ ਮੈਂ, ਸੱਚੀ ਤੇਰੇ ਬਾਝੋਂ ਸੁੰਨਾ ਸੁੰਨਾ ਜੱਗ ਜਾਪੂ। ਮੇਰੀ ਉਮਰ ਤੈਨੂੰ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਜਿਉਂਦਾ ਰਹਿ bapu. ਮੇਰੀ ਉਮਰ ਤੈਨੂੰ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਜਿਉਂਦਾ ਰਹਿ bapu. ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਹੀ ਸਿੱਖ ਲਈ ਦੁਨੀਆਦਾਰੀ ਤੋਂ, ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਤਾਂ ਸਿੱਖ ਲਈ ਦੁਨੀਆਦਾਰੀ ਤੋਂ। ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਵੱਡੀ ਪਿਓ ਪੁੱਤ ਦੀ ਯਾਰੀ ਤੋਂ। ਰੱਬਾ ਖੋਲਵੀਂ ਨਾ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦਾ ਤੂੰ ਬਣ ਡਾਕੂ, ਮੇਰੀ ਉਮਰ ਤੈਨੂੰ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਜਿਉਂਦਾ ਰਹਿ bapu. ਮੇਰੀ ਉਮਰ ਤੈਨੂੰ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਜਿਉਂਦਾ ਰਹਿ bapu.
ਅਗਲੇ ਜਨਮ ਵੀ ਤੇਰਾ ਪੁੱਤ ਬਣ ਕੇ ਆਵਾਂ, ਬਸ ਇਹੀ ਅਰਦਾਸ ਹੈ। ਉਹ ਲੋਕ ਜਹਾਜ਼ਾਂ ਤੇ ਲੱਖ ਚੜ੍ਹਦੇ ਹੋਣਗੇ bapu, ਮੇਰੇ ਲਈ ਤੇਰੇ ਮੋਢੇ ਹੀ ਬਿਜ਼ਨਸ ਕਲਾਸ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਲਈ ਤੇਰੇ ਮੋਢੇ ਹੀ ਬਿਜ਼ਨਸ ਕਲਾਸ ਹੈ।
So finally this is the song, बहुत ही इमोशनल सॉन्ग, दिल भर गया। इस गाने पर रिएक्ट क्या करें या इस गाने पर फीडबैक क्या दें, ये गाना अपने आप में like it's a gem, masterpiece. Amrit Maan का मैं तो ये कहूँगा कि one of the best, one of the best. और जो लास्ट में लाइन कही कि ऊपर वाले से हम और क्या अरदास करें, लाइक लोग जहाज़ों पे चढ़ते हैं बट हमारे डैड के कंधे ही हमारे लिए बिजनेस क्लास हैं। And this is the fact. जो इस गाने में कुछ लाइनें कही गई हैं कि जो एक बाप और बेटे की जो यारी है उससे बढ़कर कोई इस दुनिया में दोस्ती नहीं है। बल्कि इस गाने पर रिएक्ट करने की जगह मुझे लगता है कि मैं इस गाने में जो मैसेज है वो आप लोगों तक कन्वे करूं, ख़ासतौर से नॉन पंजाबीज़ के बीच में, कि इस गाने का बहुत अच्छा मैसेज है एक तरीके से कि अपने डैड की रिस्पेक्ट करना उनको, क्योंकि हमारे पिता की जो भी हैसियत होती है उससे लाखों गुना बढ़ के वो अपने बच्चों के लिए करना चाहता है। हर डैड इस दुनिया का, वो अगर पैदल घूमा है तो अपने बच्चे को साइकिल देना चाहता है, अगर वो साइकिल पे घूमा है तो अपने बच्चे को कार देना चाहता है। लेकिन डिस्पैरिटी होती है कि हर कोई उतना फाइनेंशियली या स्ट्रगल करने के बावजूद उतना स्टेबल नहीं होता, इसलिए हर पिता जो है अपनी हैसियत के अनुसार, अपनी हैसियत से बढ़ के अपने बच्चों के लिए करता है। लेकिन जब वो सर्कल घूमता है और बच्चों की जब बारी आती है और बच्चे सूद समेत अपने डैड का प्यार उनको लौटाते हैं, तो वो जो मोमेंट है वो लाइफ टाइम मोमेंट है, वो जो सेटिस्फैक्शन है वो एक अलग लेवल का है। तो चाहे आप अपनी पहली तनख्वाह से अपने पिता के लिए कुर्ता पजामा ख़रीद के ले जाएं, चाहे आप अपने पिता के लिए थार या कार या जो भी उनको गिफ्ट दें, घड़ी या जैसा भी है। और सबसे बड़ी बात गिफ्ट से ज़्यादा कि उनके अप एंड डाउन्स में, उनकी परेशानियों में, जब उनको इस ख़ास तौर से जब वो बुज़ुर्ग हो जाते हैं उस वक्त उन्हें ज़रूरत है, उस वक्त उनके साथ खड़े रहें ताकि आपके डैड को लगे कि मेरा बेटा जो है वो उसकी परवरिश मुकम्मल हुई है। यही मैं अपने सभी ऑडियंस से कहना चाहता हूँ कि अपने इन चीज़ों को कभी ना भूलें जो आपके डैड ने आपके लिए सेक्रीफाइस किए हैं। गाने पे रिएक्ट करना एक अलग बात है। सोसाइटी में जो हैं हर तरह के लोग हैं, बहुत सारे ऐसे भी हमने वाक़या देखे हैं जहाँ पे बेटे भूल जाते हैं माँ बाप का क्या कंट्रीब्यूशन है। But end of the day हम सबको ये रियलाइज़ करना चाहिए और ये गाना, इस तरह के गाने बनते रहने चाहिए, इस तरह के गाने बनते रहने चाहिए जो हमेशा हर लम्हा हमें याद दिलाएं कि हमारी ज़िम्मेदारियां क्या हैं। सो हम बाहर सोशल वर्क तो बाद में करें, हमारी सबसे पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी तो यही है कि जिन्होंने पूरी ज़िंदगी हमारी तस्वीर को अच्छा करने के लिए, हमारी तकदीर को अच्छा करने के लिए जिन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी लगा दी, अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकल के स्ट्रगल करके या खुद भूखे रह के हम लोगों की इच्छाएं पूरी करी, तो उन लोगों के लिए हमारा क्या फ़र्ज़ बनता है। तो जो हो सके वो करना चाहिए। क्योंकि एक बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप अगर दिल में चीज़ें रखते हैं कि मैं ये करूँगा, हो सकता है तब तक बहुत देर हो जाए, क्योंकि जिनके लिए आप करना चाहते हो अगर वही इस दुनिया में नहीं रहे तो फिर आप सारी ज़िंदगी उनकी तस्वीर से बातें करते रहो या पछतावा करते रहो। इसलिए जो है वो आज है, जो करना है वो आज है। एंड that doesn't mean कि आपको उनको गिफ्ट ही देना है, आप उनको रियलाइज़ करवा सकते हैं हर दिन that you love them so much. So that's it from my side. ये था मेरा रिएक्शन, आपको कैसा लगा प्लीज़ बताना एंड सब्सक्राइब my channel. और यहाँ पे हमेशा आपको मिलेंगी पॉजिटिविटी, पॉजिटिव बातें। So that's it from my side, love you all, बहुत सारा प्यार। एंड amritmaan जी को बहुत सारी बेस्ट विशेस, कॉन्ग्रेचुलेशन के इतना खूबसूरत गाना बनाया, बनाते रहिए इस तरह के खूबसूरत गाने। So that's all, love you all, stay safe.